दोस्तों, आज मैं आपको एनल कैनल में जो इंस्टेर्स होते हैं, बेसिकली एक्स्टर्नल और इंटर्नल इंस्टेर्स, इनकी एनाटमी के बारे में कुछ बेसिक जानकारी देने जा रहा हूँ. अनेक अवसरों पर बार-बार स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि हमको वाइल परफॉर्मिंग एनी सर्जिकल प्रोसेजर, जब भी हम कोई प्रोसेजर करते हैं, तो वो इंस्टेर्स एक्चुली विजुलाइज नहीं होते हैं, तो हम उनको कैसे अइडेंटिफाई करें, क् के पेरामिटर्स होते हैं, और उसमें अंदर भी जो जो मेन कुछ एनाटमिकल लेंडमार्क होते हैं, उनके बारे में मैं वन बाई वन आपको पताऊंगा, तो सबसे पहले हम लोग एक्स्टरनल और इंटरनल इस्ट्रिक्टर की बात करते हैं, तो देखिए बाहर से सामाने किती है, वो जो उसकी एक एंटरो पॉस्टिरियर स्लिट के रूप में दिखाई देती है, बाहर से, और यह जो इसकीन होती है, इस टाइटली फिक्स्ट विद दा एक्स्टरनल इस्ट्रिक्टर्स बाई सर्टेन फाइबर्स और बैंड, यह कैसे होते हैं, यह भी मैं आपक की तरफ फोकस करते हैं, कि वो उनीकी एनाटमी पर रहते हैं, ऐसे हमको एनल कैनाल दिखाई देती है, हम जब भी स्टूडेंट्स को बताते हैं, कि पेशेंट को यूजवली वैसे तो बहुत सारी पोस्टर्स होते हैं, लेकिन यूजवली हम लोग लिथोटोमी पोस्टर म तो एक्जामीन करने में सबसे पहले बहार से क्या हम इन इंस्विक्टर का पता लगा सकते हैं या नहीं, और पर्टिकुलरली जो इंटर्नल इंस्विक्टर होता है, फीशर के के केसिस में जब वो नॉर्मल से ज़्यादा उसमें स्पाजम हो जाता है, तो उसका कैसे पता लेता है, कोई भी डेफिनिशन नहीं आएंगी, सबसे पहले पेशेंट को एक्स्पेंड करना पड़ेगा कि हम उसको एनोर्यक्टल एग्जामीनेशन करने जा रहे हैं, बिकॉज इस नॉर्मल एग्जामीनेशन, इसमें फिंगर इंटर्दूस करनी है, सबसे पहले जायलो प्रेस करना है, ताकि और पेशेंट को कहना है कि वो रिलाक्स करें, तो इससे क्या होगा कि इस्ट्रेट इंसर्शन ऑफिंगर इस्मा इस नॉट डिजारेबल, उससे वो इस्पाजम कर लेगा, हमको डेफिनिशन नहीं मिलेंगी, बल्कि इस्ट्रेट जब हम उसको फिंग यह एक बात हो गई दूसरी बात क्या होती है कि जब हम इंस्विक्टर की बात करते हैं तो बेसिकली जो एक्स्टरनल और इंस्विक्टर होते हैं यह एक बात करता हूं तो यहां पे सपोज यह एक रेक्टम है बाहर की तरफ जो यह इस्किन हो गई इस्किन के जस्ट नीचे जो इंस्विक्टर होता है एक्स्टरनल वो सब्कुटेनियस पार्ट ओफ एक्स्टरनल इंस्विक्टर सब्कुटेनियस पार्ट यहां पे यदि हम बाहर इसको देखें यह एनल कैनल है तो जब भी हम कोई इंसिजन लगाते हैं तो सबसे बाहर की तरफ इस्किन होता है इस्किन के जस्ट नीचे जैसे ही हम इसको को separate करेंगे तो हमको कुछ फाइबर्स एक्स्टरनल इंस्विक्टर के दिखाई देंगे एंटिरियरली कम मांक होते हैं पॉस्टियरली यह ज़्यादा होता है तो सबसे पहले जो इस्फिक्टर का पार्ट आएगा वो आएगा सबकुटेनियस इस्फिक्टर जैसे ही हम इन सबकुटेनियस इस्फिक्टर को सेपरेट करते हैं उसके अंदर जाते हैं वही हमको internal inspector और external inspector के बीच में जो inter-inspectory space होता है जो बहुत ही anatomically important होता है वो दिखाई दे जाता है तो जैसे ही हम इसको suppose हमने यहाँ पर incision लगाया तो incision लगाने के बाद इसको separate किया तो बीच में यह inter-inspector space मैं इसको ऐसे बना देता हूँ और इसके अंदर यह internal inspector की तरह से होता है external inspector आल्मोस्ट पूरे area को cover करता है और यह इधर जैसे ही anorectal junction आता है यहाँ पर यह levator ni muscle को के साथ fuse हो जाते है अब यह इसके fiber सबसे पहले subcutaneous होते हैं इसके बाद इसके होते हैं superficial और finally deep deep part finally deep part और deep part के ही जो fibers होते हैं वो levator ni muscle के साथ जो के rectal sling है जो rectum के पीछे एक sling के रूप में लगा रहता है उसी के साथ इसके fibers fuse हो जाते हैं तो in that way जो external inspector है यह तीन बागों में होता है subcutaneous जो सबसे पहले यहाँ पे subcutaneous मिलेगा जब हम इसके fiber को अटाएंगे तो इसके नीचे जो है वो superficial fiber मिलेंगे और जब superficial fiber को अटाए जाएगा तो यह बहुत deep जा करके यहाँ पे यह deep external inspector होगा जो के levator ni के साथ continuous हो जाएगा actually जो problematic phenomena है यह totally जो inspector होता है यह voluntary होता है यहाँ के we can contract this inspector contrary to that जो internal inspector है internal inspector is involuntary यह voluntary part है surgically यदि हम इसको देखे we can divide up to 30% of total external inspector without any continence, mechanism, disturbance लेकिन यह जो deep fibers है external inspector के और जो levator ni muscle है यह किसी भी condition में divide नहीं होना चाहिए यदि ऐसा होता है तो यह एक disaster होगा patient के साथ उनको incontinence develop हो जाएगी subcutaneous और कुछ superficial fibers को हम divide कर सकते हैं without losing any continence mechanism that is an important thing जो fistula के संबंद में अब यहाँ पे जब हम incision हम कैसे fibers को देखें तो I will show you certain video of individual fibers deep fibers तो usually दिखाना एक patient में बहुत difficult होता है but we can show you the subcutaneous very easy and some superficial fiber of the external inspector and internal inspector का जो नीचे वाला जो portion होता है यदि हम यहाँ पे देखें तो अगर मैं इसको यहाँ पे यह बनाता हूँ तो यह internal inspector और और इसके चारो तरफ external के फाइबर तो जब हम किसी सपोस्पोस हम internal spectraotmy करने जा रहे हैं we make an incision over here और जो यह subcutaneous fiber है यह इसके उपर overlap कि रहते हैं subcutaneous fiber तो हम क्या करेंगे जब हम यहाँ incision देंगे हम इसको subcutaneous fiber को divide करेंगे stretch करेंगे और उसके नीचे से जो यह internal inspector है यह लगबग लगबग pale या whitish color का structure होता है cod like इसको अंदर की तरफ से निकाल करके हम लोग inspector ot me करते हैं either lateral और posterior posteriorly भी marked होता है तो हम यहां से incision दे करके सबसे पहले जो subcutaneous fiber है उनको थोड़ा stretch करके जैसे ही अंदर जाएंगे तो अंदर हमको यहाँ पे submucosa और mucosa होती है इसके बीच में तो submucosa को feel करके एक बात मैं आपको यहाँ पे और बताना चाहता हूं कि यदि आप यह assess करना चाहते हैं कि इस patient में जो internal inspector है वो contract contraction की stage में तो नहीं है तो आपको क्या करना है जैसे ही आप यहाँ पे correct examination करते हैं तो प्रटल examination करने में जब हम अंदर जाएंगे तो सबसे पहले हमको एक छोटा सा groove दिखाई देगा यह groove जो है यह inter-inspectric groove होता है यानि कि अंदर की तरफ inspector यदि जितना tight होगा तो यह groove उतना ही marked होगा वहाँ पर जागर के जब भी हम finger जाएंगे तो हमारी finger उस particular part को अलग से पहचान लेगी तो वो inter-inspectric groove होता है वहीं पे जो internal inspector होता है उसके lower fibers आराम से मिल जाते हैं तो दूसरी finger यदि हम वहाँ से रखते हैं और बाहर की तरफ से incision से जब हम finger से guide करके उस inspector को किसी भी Alice forceps या artery forceps की साहता से grasp कर सकते हैं उसको आगे पीछे जब हम हिला के देखते हैं तो हमें पता लग जाता है कि यस ये internal inspector है और हम इसको बाहर की तरफ ला रहे हैं क्योंकि दूसरी finger से वो clear cut उसमें एक moment feel हो जाएगी यदि हमने वो fiber नहीं पकड़े हुए हैं तो वो moment feel नहीं होगी ये भी एक तरीका होता है internal inspector को पैचानने का ये केवल उन लोगों के लिए है जो नए हैं या नए नए जिन्होंने learning शुरू की है तो इस प्रकार से ये एक छोटा सा जो मैंने sketch बनाया यहां पे ये internal और external inspector के पारे में था Thank you very much